सर्वेभ्यो नमः। देववाणी संस्कृतम यूट्यूब चलदृश्यं प्रति भवतां भवतीनां च हार्दं स्वागतम्। मित्रों, अष्टाध्यायीभाष्य-प्रथमावृत्तिः तृतीयः अध्यायः द्वितीयः पादः कक्षा संख्या इकतालीस को आज हम पढ़ेंगे। अधिक जानकारी के लिए आप इन WhatsApp नंबर पर संपर्क करें। चलिएगा, गत कक्षा में मैंने आपको यहां तक पढ़ाया था, सूत्र संख्या चौंतीस तक पढ़ा दिया था, मेता न खेच। आज इससे आगे पढ़ना आरंभ करते हैं। पुस्तक को ओपन कर लीजिएगा। सूत्र है विध्वरुषोस्तुदाः। विध्वरुषोः सप्तमी विभक्ति द्विवचनांतम, तुदाः पंचमी विभक्ति एकवचनांतम। समासः विधुश्च अरुश्च विध्वरुषी तयोः विध्वरुषोः इतरेतर योग द्वंद्वः। अनुवृत्ति है इसमें ऊपर से खश कर्मणि धातोः प्रत्ययः परश्च, इनकी अनुवृत्ति आ रही है। अर्थः विधु अरुस इत्येतयोः कर्मणोरुपपदयोः तुद्धातोः खश प्रत्ययो भवति। विधु अथवा अरुस इनमें से किसी भी उपपद कर्म उपपद रहते हुए तो धातु से खश प्रत्यय हो जाता है कर्ता अर्थ में। उदाहरण दिया विधुन तुदाह अरुण तुदाह। विधुन तुदाह का अर्थ दिया गुरुजी ने चाँद को व्यथित करने वाला, और अरुण तुदा का दिया है मर्म पीड़क, मर्मों में पीड़ा देने वाला। तो इसमें विशेष कुछ भी है वही है जो कल हम देख रहे थे कि यहाँ पर विधु उपपद रहते हुए और इसको तुद धातु से खश प्रत्यय हो जाएगा ये विधु और अम।
तुद और खश, ठीक है? ये शित है, इसलिए कर्तरिश, ये तुदादिगण की धातु है तो तुदादिभ्य शह से सह आएगा, ठीक है? ये तुदादिगण की है तो शाह प्रत्यय, सह विकरण आएगा यहाँ, का भी अबचेगा तो इन दोनों के आ और ये आ अतोगुणे लग करके ये आ हो जाएगा, ठीक है? और लुक हो जाएगा इसका समास आदि होकर के पूर्वत। फिर इसको क्या हो जाएगा? जो अरुण दुषजंतस्य मुम, ठीक है? जो मुम आगम था, वो मुम आगम हो जाएगा अजंत मान करके तो मुम का म बचेगा, ठीक है? म बचेगा और फिर मुम आग, मुम आगम हो गया, मुम का म बचा, और मौन स्वारा और वापदांत आज मैं आपको ये सूत्र पढ़ाऊँगा दोनों। अनुस्वार से यहीं पर सवर्ण वापदांत ये पद से पदांत है, इसलिए यहाँ ये विकल्प से होता है तो यहाँ विकल्प से अनुस्वार भी रह सकता है और परसवर्ण माने त का परसवर्ण अनुनासिक अनुनासिक हो जाएगा तो न हो जाएगा तो विधुन तुदाह बन जाएगा। अरुण तुदाह अरुण तुदा में एक सूत्र विशेष लगेगा। ठीक है, यहाँ पहले मौनस्वारा लग जाता है, फिर वापदांत से लगता है, ये बता दिया था। और न, यहाँ अरुण तुदा में दिखाया गुरुजी ने अरु और मुम मृत्युंत्यात पर अंतिम अच्छ से परे होगा तो स से पहले हो जाएगा मुम और सा। तो ये इसमें जो अरुदुषद अरुदुषद जनतस्य मुम, उसमें अरु शब्द पड़ा हुआ है, ठीक है। तो अरु शब्द को मान करके यहाँ पर क्या हुआ, इसको आ, मुम हो गया स तुद और श और खश। और अब इसका सारा संज्ञा आदि होकर के अरु मा सा तुद आ आ ऐसा रहा। अब यहाँ पर ये दो हैं, संयोगांतस्य लोपः से यहाँ संयोग के अंत में पदांत में है तो इसका सकार का लोप हो जाएगा, और उसके सकार का लोप हो गया तो म बचा मौनस्वारा, फिर वा पदांत से, से वर्ण सवर्ण हो जाएगा तो अरुण तुदाह ये बन जाएगा अरुण तुदाह। अरुण तुदा माने मर्म पीड़क, ठीक है। ये वापदांतस्य और इनका मैं आपको आज अर्थ दिखाता हूँ, ये बार बार इस प्रकरण में लगेंगे, ठीक है। कल भी लगे थे और कल भी मैंने आपको समझा दिया था। ये दो सूत्र हैं आठवें अध्याय के चौथे पाद में, सत्तावनवा और अट्ठावनवा, ठीक है। ये देख लीजिए, पहला जो सूत्र है अनुस्वारस्य यहीं पर सवर्ण, ये क्या कहता है अर्थ, अनुस्वारस्य यहीं परतः पर सवर्णादेशो भवति। अनुस्वार को यही प्रत्याहारांतर्गत कोई वर्ण परे है तो उसको पर सवर्ण हो जाता, पर के सवर्ण वाला हो जाता है। तो पर में जो भी वर्ण है तो उस जैसा होगा और उसका अपना गुण भी रहता है। तो पांचवा अक्षर होता है प्राय करके, है? तो कहते शंकिता तो का है बाद में तो ये अनु अनुस्वार था तो अनुस्वार को ङा हो गया, क वर्ग का ही पांचवा हो गया, जिसमें कबर का भी स्थान है और अनुस्वार का भी स्थान है नासिका, ठीक है? ये सामान्य है, कोई शर्त नहीं लगाई। अब इसमें ये शर्त लगा दी है, इसमें विशेष इसमें विशेष शर्त लगाई, वा पदांतस्य। पदांतस्य अनुस्वारस्य यहीं परतो वा सवर्णा, परसवर्णादेशो भवति। ये कहते हैं यदि पद के अंत में आ रहा है, सुप्तिगंतम पदम से पद संज्ञा जिसके, यदि पद के अंत में आ रहा है अनुस्वार तो उसको हम विकल्प से परसवर्ण कर सकते हैं, पक्ष में उसको अनुस्वार भी रख सकते हैं। तो जो भी हमारे ये उदाहरण आ रहे हैं, सबको हम अनुस्वार भी कर सकते हैं, परसवर्ण भी कर सकते हैं, ठीक है? तो अभी ये पदांत चलेगा, पदांत में यही लगेगा जो कल मैं बता रहा था, अनुस्वार से यही परसवर्ण का वास्तव में तात्पर्य ये था कि वह पदांतस्य हमको लगाना है, ठीक है? यहाँ जहाँ पद में, और जहाँ पद नहीं होगा, कोई शब्द के बीच में आ रहा होगा, है, अपदांत में तो अनुस्वार से यही परसवर्ण से होता है। चलिएगा, और सब जगह मौनस्वार से पहले हम वो कर लेते हैं। ये हो गया आपका सूत्र, आगे आ जाइएगा। असूर्य ललाटयोर दृश्य तपोः, असूर्य ललाटयोः सप्तमी विभक्ति द्विवचनांतम, दृश्य तपोः षष्ठी विभक्ति द्विवचनांतम समासः। असूर्यश्च ललाटं च असूर्य ललाटे तयोः असूर्य ललाटयोः इतरेतर योग द्वंद्वः। दृशिश्च तप च दृश्यतपौ तयोः दृश्यतपोः इतरेतर योग द्वंद्वः। अनुवृत्तिः खश कर्मणि धातोः प्रत्ययः परश्च, इनकी इसमें अनुवृत्ति आ रही है। अर्थः असूर्य ललाट इत्येतयोः कर्मणोरुपपदयोः यथासंख्यं दृशि तप इत्येताभ्यां धातुभ्यां खश प्रत्ययो भवति। असूर्य अथवा ललाट इन कर्म के ऊपर रहते हुए यथासंख्य करके, अथवा यथासंख्य असुर के रहते हुए दृश्य धातु से, ललाट के रहते हुए तप धातु से क्या हो जाता है, खश प्रत्यय होता है कर्ता को कहने के लिए।
उदाहरण दिया यहाँ पर असूर्यम पश्या राजदाराः ललाटन तपः आदित्यः। असूर्यम पश्याः राजदाराः, इसका अर्थ है जो सूर्य को भी नहीं देख पा, देखती ऐसी पर्दे नशीन राजाओं की स्त्रियाँ। तो देखिएगा, पाणिनि काल में भी ये पर्दा पर्दा का जो प्रथा था, राजा महाराजा अपनी पत्नियों को ढक के रखते थे, कोई देख ना ले उनको। ये तो वो भी बहुत ज़्यादा ज्ञानी नहीं थे, ठीक है। तो ये पाणिनि काल में भी हमें पर्दा की प्रथा का बोध होता है, पर्दे की प्रथा कोई नई नहीं है वास्तव में। बहुत सारे लोग ऐसा सोचते हैं कि ये जो पर्दे की प्रथा है ये इस्लाम से आई है, इस्लाम कल्चर से आई है। वस्तुतः इस्लाम कल्चर से नहीं आई, ये इस्लाम कल्चर से तो पहले के महर्षि पाणिनि जी हैं, क्योंकि पहले इसलिए हैं, अष्टाध्यायी के अंदर कोई इस्लाम की चर्चा नहीं आई है, कोई कुरान आदि की चर्चा नहीं आई। इसका मतलब है महर्षि पाणिनि उस समय के हैं जब इस भूधरा पर, अखंड भारत की भूमि पर, तो पाणिनि का जन्म भी पाकिस्तान में हुआ था उस समय, पाकिस्तान था ही नहीं, भारत ही था। तो उस समय भी जब इस्लाम की यहाँ आगमन नहीं हुआ था इस्लाम का, उससे पहले भी यहाँ पर भी ये पर्दे का प्रथा था जो ढकने का। सही या गलत कि हम यहाँ पर विवेचना नहीं करेंगे, परंतु राजा लोग भी या जो बड़े-बड़े लोग थे वो अपनी स्त्रियों को ढक करके रखते थे, अर्थात उनको कोई उनका चेहरा ना देख ले, केवल वही देखे, ठीक है। ये ध्यान देंगे, हमें पाणिनीय व्याकरण को पढ़ते पढ़ते हमें इतिहास का भी बोध होता है तत्कालीन उस काल का। ललाटन तपः आदित्य, माथे को तपा देने वाला सूर्य, माने इतनी गरम गरम तपने रहता, तपते समय, गर्मियों में जो तपता है वो माथे को भी तपा देता, पसीना आ जाता है, तो उस समय के सूर्य को कहते हैं ललाटन तपः। चलिएगा, तो इसमें कुछ विशेष नहीं है, ये है असूर्यम पश्याह, ठीक है। तो यहाँ पर ये असुर शब्द है, असुर के ऊपर रहते हुए दृश्य धातु से खस प्रत्यय हो जाएगा, कर्तरी शब्द से शप हो जाएगा, और ये दृश्य धातु इसलिए पाघ्रात्मा स्थामना ये सूत्र पढ़ा दिया था, इससे क्या हो जाए, शीत प्रत्यय के पर रहते दृश्य को पश्य आदेश हो जाएगा और शप हो जाएगा, और अशप का और खस का अतोगुणे, और फिर पश्य का भी आ है उसके साथ भी अतोगुण लग जाएगा। इसमें तीन आ, दो बार अतोगुणे लगेगा, एक बार शप और खश के अ को मिलाने के लिए और फिर उनके बाद में पश्य के जो अ है उसको मिलाने के लिए अतो गुण लगेगा दो बार। और ये मुम आगम हो जाएगा इसमें भी अरुदुषदंत मुम से मुम आज आगम हो जाएगा और मौनस्वार वा पदांत से परसवर्ण हो जाएगा। तो ये बहुवचन में या विसर्ग भी होगा, ये संधि होकर के रोरी से लोप हो रहा है, जैसे असूर्यम पश्याह राजतारा जस आ जाएगा बहुवचन में और प्रथम यो पूर्व सवर्ण से पूर्व सवर्ण हो जाएगा। ललाटन तपाह आदित्य, यहाँ पर भी लोप हो रहा है संधि का, संधि से। तो यहाँ पर ललाट के ऊपर रहते हुए यहाँ पर भी तप धातु से तपति ये भी आपका भुआदिगण की है तो यहाँ पर भी शप हो जाएगा और बाकी सामान्य है, ठीक है। चलिए, उग्रम पश्येरम मदपाणिन्धमाश्च, उग्रम पश्येरम मार्दपाणिन्धमाः समावर्ति बहुवचनान्तं च व्यपदम समासः। उग्रम पश्य इत्यत्र इतरेतर योग द्वंद्वः, ठीक है। उग्रम पश्यश्च यदा इरम मदश्च पाणिन्धमश्च उग्रे उग्र उग्रम पश्येरम मदपाणिन्धमाः, इतरेतर द्वंद्व समास हो गया, ठीक है। अनुवृत्ति इसमें आ रही है खश धातोः प्रत्ययः परश्च अर्थः। उग्रम पश्य इरम मद पा, पाणिन्धम इत्येते शब्दाः खश प्रत्ययांता निपात्यन्ते, माने ये निपातन करके पड़े हुए हैं यहाँ पर, ठीक है। क्या है, इन शब्दों को, तीन शब्दों को खश प्रत्यांत कर्ता में निपातन किए गए हैं। उदाहरण, उग्रम पश्यति इति उग्रम पश्यः, यानी जो एकदम आंखें फाड़ करके देखता है, ठीक है, घूर कर देखने वाला, ठीक है, यही देखने वाला। तो उग्रम पश्यः, तो यहाँ पर सब कुछ तो सामान्य है, निपातन है, इसमें हमें आप सिद्धि करने की आवश्यकता नहीं है। उग्रम पश्येन सुग्रीवस्तेन भ्राता भ्रात्रा निराकृतः, ठीक है। तो ये उदाहरण में दिया है कि उग्रम पश्येन सुग्रीवः तेन भ्राता, माने एकदम जो बल बा, राजा बाली बाली था सुग्रीव का भाई, ठीक है, तो तेन माने उग्रम पश्येन तेन भ्रात्रा सुग्रीवः निराकृता, माने बा, बाली ने तेज नजर से घूमते हुए सुग्रीव को हटा दिया साइड में, हट भाई।
उदाहरण दिया है। इरया माद्यति इरम मदह ठीक है तो इरया माद्यति तो ये इरा शब्द है। यहाँ पर निपातन क्या इसको ह्रस्व भी हो जाएगा, ठीक है। अभी यहाँ बताएँगे, नीचे देखते हैं। पाणयो धमायन्ते एषु इति पाणिन धमाह पंथान। ये ध्यान देंगे, ये कर्ता में निपातन नहीं है। क्या है? ये कर्ता में नहीं है। ये दो तो ये ये कर्ता में दो और ये अधिकरण में है। माने पैरों से आवाज़ की जाती है जिस मार्ग में। कुछ मार्ग ऐसे होते हैं जो पगडंडियाँ हुआ करती हैं जंगल में से, जो घनी झाड़ी के बीच से जाती हैं तो उसमें सांप, सर्प आदि का डर होता है, भय होता है। तो वहाँ से जब लोग निकलते हैं तो चप्पलें पीट पीट के चलते हैं, जिससे जो कोई भी सर्प आदि हो तो उसको जाँत हो जाए, कोई व्यक्ति आ रहा है तो वो वहाँ से हट जाए साइड में, ठीक है? तो ऐसे मार्ग को बोलते हैं पाणिन धमाह पंथानः। अब आ जाइए, क्या कहते हैं इसमें गुरुजी देख लेते हैं पहले, फिर मैं आपको बता देता हूँ विशेष। उग्रम पश्य घूर कर देखने वाला एरम मदह, मेघ की ज्योति, बिजली पाणिन धमाह पंथानः अंधकार पूर्ण ऐसे रास्ते जहाँ जीव जंतुओं से बचने के लिए ताली बजाकर या आवाज़ करके चला जाता है। मैं पानी हाँ पाणिन धमाह पैरों पा, पानी जो हाथ होते हैं हाथों से ताली बजा करके भी जाते हैं ठीक है ताली है। पर आवाज़ करके पैरों से भी आवाज़ करके जा सकते हैं पर पानी पानी तो पानी का अर्थ तो हाथ होता है। तो ऐसा रास्ता होता है ऐसे आवाज़ करके चला जाता है वो रास्ते। इरम मदाह ध्यान दें इरम मदाह में शयन का अभाव निपातन से हुआ है। पाणिन धमा में अधिकरण कारक में कर्णाधिकरणयोश्च से ये तीसरे अध्याय के तीसरे पाद का एक सौ सत्रहवा सूत्र से अधिकरण में लुट प्राप्त था। क्या लुट प्राप्त था तो यथा खश का निपातन कर दिया, यहाँ पे उसका अपवाद कर दिया। शेष अरु अरुर्दुषद से मुम से मुम आगमादि सिद्धि में पूर्वत हो जाएँगे, मुम आदि हो जाएँगे, ठीक है। यहाँ पर केवल और केवल ध्यान देंगे। यहाँ जैसे कर्तरी शप है तो ये दिवादी गण की है, मद धातु किसकी है? दिवादी गण की। तो इसमें दिवादिव्य शन से शन प्राप्त हो रहा था तो उसका अभाव निपातन कर दिया, बाकी सारे कार्य अपने आप इसमें प्राप्त हैं, ठीक है। या ख, इसको आ, और इसको ह्रस्व भी कर दिया है।
इसको इरा इरा शब्द है, इरा को इर कर दिया, ह्रस्व कर दिया है, और फिर अरुदुषद अरुदुषद जंत से मुम से मुम हो जाएगा, ठीक है। तो ये दो कार्य यहाँ पर निपातन कर दिए, कर्ता और ये कर्ता में ही है। और यहाँ पर तो कुछ निपातन की आवश्यकता नहीं है, उग्रम पश्यति तो उग्रम पश्य, ठीक है। तो उग्र के रहते हुए दृश्य धातु से खस प्रत्यय हो जाएगा, शब शब्द विकरण हो जाएगा और पागरात्मा से पश्य आदेश हो जाएगा। तो ये हो जाए उग्रम पश्य। यहाँ पर क्या निपातन किया है, ये कर्ता में प्राप्त था, तो कर्ता में ना होकर के, कर्ता में ना होकर के ये अधिकरण में कर दिया, अर्थात जिस मार्ग में, जिस मार्ग में ताली बजा करके पानी अथवा पैरों से पीटते हुए, पैरों से भी इसका अर्थ मैंने देखा है कहीं साहित्य में, तो वैसे शब्द तो पानी है, परंतु ताली हाथ या पैरों से या किसी डंडे आदि से या सीटी आदि से आवाज करके चलते हैं तो उस मार्ग को कहते हैं, जाने वाले को नहीं कहते, मार्ग को कहते हैं, जिस मार्ग में चला जाता है। अधिकरण में हो गया, अधिकरण में इसको क्या प्राप्त था, ये तो कर्ता हम प्राप्त वैसे अधिकरण में इसको कर्णाधिकरण तीसरे अध्याय में इसको लुट की प्राप्ति थी, तो लुट का निषेध कर दिया। अब ये बन गया ये खश प्रत्यय पाणिन धमाह पंथानाह मार्गाह। चलिएगा, ये हो गया आपका। प्रिय वशे वदः खच, प्रिय वशे सप्तमी व्यक्ति एक वचनांतम, वदः पंचमी व्यक्ति एक वचनांतम, खच प्रथमा व्यक्ति एक वचनांतम। समासः प्रियश्च वशश्च प्रियवशम तस्मिन् प्रियवशे समाहारो द्वंद्वः। अनुवृत्ति कर्मणि धातोः प्रत्ययः परश्च, इनके अनुवृत्ति आ रही है। अर्थः प्रिय वश इत्येतयोः कर्मणोरुपपदयोर्वद्धातोः खच प्रत्ययो भवति। प्रिय और वश कर्मवाची पद के रहते हुए वद धातु से खच प्रत्यय हो जाता है। तो प्रियम वदति इति प्रियम वदः, वशम वदति इति वशम वदः, ठीक है। इनकी सिद्धि हमने वहां पर करा दी थी, वैसे इसमें कुछ विशेष नहीं है, यहाँ दिखा देते हैं। सिद्धि एक तीन आठ में हमने की थी, ठीक है, एक तीन आठ में की थी। तो प्रियम वदति थी प्रियम वदः, ठीक है। तो आप पुस्तक में भी देख सकते हैं।
यहाँ पर आया था, ठीक है? सारे वही हैं, इसमें प्रक्रिया वही है, ठीक है? तो इसमें दिखाया है वही है, प्रिय अम बद खच, और समास आदि हो जाएगा, लुक आदि हो जाएगा, प्रिय <coughs> वद कच, और फिर अरुण दुषद जंत से मुम से मुम हो जाएगा मृत्युंत्यात परह, और मौनस्वार वाह, और फिर मौनस्वार लग जाएगा इसमें, वाह पदांत से नहीं लगेगा, ठीक है? वाह पदांत से इसमें नहीं लगेगा, क्योंकि अब परसवर्ण होता ही नहीं है, परसवर्ण करना ही नहीं है यहाँ पर, ठीक है इसका। तो बस मौनस्वार लग गया, बाद में नहीं लगा कुछ भी। तो प्रियम बदाह पशम बदाह, ये हो गया। और वद धातु है तो कर्तरी शब्द से शब्द विकर्ण आएगा, ठीक है? चलिएगा, प्रिय बोलने वाला, वश में करने वाला, वश को बोलने वाला। चलिए, सूत्र संख्या, सूत्र है उनचालीस, थर्टी नाइन। द्विशत परयोस्तापे, तापे ही द्विशत परयोः सप्तमी व्यक्ति द्विवचनांतम, तापे पंचमी व्यक्ति एकवचनांतम समासः। द्विशंश्च परश्च द्विशत परौ तयोः द्विशत परयोः इतरेतर योग द्वंद्वः। अनुवृत्ति खच्च कर्मणि धातोः प्रत्ययः परश्च। अर्थः द्विशत पर इत्येतयोः कर्मणोरुपपदयोः तपोण्य तपोण्यन्तात् धातोः खच प्रत्ययो भवति। कहते हैं द्विशत अथवा पर इन कर्मवाची पद के रहते हुए तप तप धातु कैसी अण्यंत है, माने हेतुमती च से अणिचला करके उस धातु से खच प्रत्यय होता है। द्विषंतम तापयति द्विषंतपः, और ये क्षत्रिय प्रत्यांत लिया इसलिए दुष्यंतम द्वितीय में एक वचन में ये बनाया दुष्यंतम। ऐसे परंतपः परम तापयति परंतपः, दुष्यंतप का शत्रुओं को तपाने वाला, जलाने वाला, शत्रुओं को मतलब परेशान करने वाला। परंतपा दूसरों, दूसरे शत्रुओं को तपाने वाला। तो इसमें विशेष कुछ भी नहीं है, केवल हेतुमती जैसे अणिच ले आएँगे आप। तो यहाँ दिखा दिया गुरुजी ने, द्विष है मुमागम हो गया है, ता ता ये मृत्युंतर पर से अंतिम अच से अंतिम अच के बाद होगा, और यहाँ पर अम भी रहेगा ये बीच में, अम, ठीक है, और तप णिच और खच, ठीक है, और फिर इसका अम का लुक हो जाएगा, तो और इसका सबका ता, तो द्विष मा ता ताप ई आ, ठीक है। अब यहाँ पर ये खच का आ गया, अब यहाँ पर क्या है, खच है। अब इसमें कर्तरी शप आदि नहीं होगा क्योंकि ये शित नहीं है, ये चित है और खित है, तो कर्तरी शप इसमें प्राप्त ही नहीं है क्योंकि सार धातु का है ही नहीं। तो ये हो गया। अब यहाँ पर संयोगांत से लोपा से का लोप हो जाएगा, ये लिखा हुआ, ठीक है। और अणेरनिटी माने अंडादि आर धातु का आर धातु का अन, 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 इसको इट नहीं हुआ है तो इसके परिरते इट जो इणिच का ई आया था उसका लोप हो गया। और यहाँ वृद्धि हो गई है, पहले इणिच के परे रहते वृद्धि हो गई थी, अतोपदाया से वृद्धि कर दी है। फिर वृद्धि होने के बाद खची रस्वा माने खच प्रत्यय के परे रहते जो पूर्व में अंग है उसकी उपधा को ह्रस्व हो जाता है, है? खची परता अंगस्य उपधाया ह्रस्व भवति, तो ये तप को ह्रस्व हो गया, फिर दोबारा तो तप ही रह गया, ठीक है। तो क्या बन गया, द्वि द्विषम और द्विषम मौनुस्वार से अनुस्वार हो जाए, इसको अनुस्वार से ही पर सवर्ण लग करके वो वापदांतस्य <laughs> बार बार वही निकलता है, वापदांतस्य से दुष्यंत तपः ये हो जाएगा, ठीक है। वापदांतस्य से पर सवर्ण होकर के दुष्यंत तपः। ऐसे ही परम तपः यहाँ पर भी हो जाएगा, पर शब्द है ममादि होकर के परम तपः। चलिए, वाची यमो व्रते, वाची सप्तमी व्यक्ति एकवचनांतम, यमः पंचमी व्यक्ति एकवचनांतम, व्रते सप्तमी व्यक्ति एकवचनांतम। अनुवृत्ति खच कर्मणि धातोः प्रत्यय परश्च अर्थ वाक शब्दे कर्मण्युपपदे यम धातोः व्रते गम्यमाने खच प्रत्ययो भवति। वाक शब्द कर्मवाची के उपपद रहते हुए यम धातु से व्रत का गम्यमान हो रहा है, व्रत माने कोई व्रत ले रहा है, व्रत की प्रतीति हो रही है, तो क्या है, खच प्रत्यय होता है। उदाहरण वाचम यमा आ, यमः आस्ते, वाचम यमः आस्ते, तो वाचम वाणी को संयम में करने वाला व्रती बैठा है, अर्थात मौन होकर के बैठा है, कोई मौन का व्रत लेकर के। मौन का व्रत बहुत कठिन होता है, लोग सोचते हैं मौन हो जाओ क्या हो रहा है, मौन रख करके देखिएगा आपको दो घंटे तीन घंटे में बहुत व्याकुलता महसूस होगी आरंभ में। <laughs> ठीक है। तो वाचम यमः, तो इसमें आपको हम बता देते हैं क्या करना है कि वाच शब्द है, क्या है, वाच, वाच और अम और यम और खच, ठीक है, खच हो गया। अब पूरा लुक आदि हो जाएगा, ये संज्ञा आदि हो जाएगी सबकी। और यहाँ पर वाचम यम पुरंदर उच्च, ये क्या है, खच प्रत्यय के परे रहते वाच वाच को वाचम निपातन किया गया है। वा, ये दोनों, माने ये खच प्रत्यांत यम, ये यम धातु और खच प्रत्यांत और पुरंदर या पुरंदर की कोई बात आगे, पुरंदर की कोई बात नहीं है। तो वाचम यम, माने आ, माने मोह, आ और अनुस्वार, वाचम, ऐसा निपातन किया गया वाचम यम से वा, पूर्व पद का अमंतत्व यहाँ पर हुआ है इस सूत्र से, ठीक है। अरे इस चकारांत था तो अम जोड़ देंगे तो वाचम बन जाएगा। वाचम यमः। संधि से विसर्ग का लोप हो जाता है, ये आपको जात ही है। ये देख लीजिएगा, सूत्र मैंने आपके समक्ष उपस्थित कर दिया है छठवें अध्याय के तीसरे पाद का अड़सठवां सूत्र है, वाचम यम पुरंदर वाचम यम पुरंदर इत्यत्र पूर्व पदयोः अम आगमो निपात्यते। अम आगम निपातन कर दिया, यहाँ पर वाच अम कर दिया। तो वही उदाहरण यहाँ पर भी दिए हैं। चलिएगा, दूसरा उदाहरण हम आगे देख लेंगे, यहाँ आएगा। ये हो गया, आइए। पूह सर्वयोर्दारिसहोः, पूह सर्वयोः सप्तमी व्यक्ति द्विवचनान्तं दारिसहोः षष्ठी व्यक्ति द्विवचनान्तं समासः। पूश्च सर्वश्च पूः सर्वौ तयोः पू सर्व पू सर्वयोः इतरेतर योग द्वंद्वः। दारी इत्यत्रापि इतरेतर योग द्वंद्वः, ठीक है। और दारिश्च सह सह च दारिसहौ ताभ्यां ता, तयोः दारिसहोः, ये हो जाएगा। अनुवृत्ति इसमें आ रही है खच कर्मणि धातोः प्रत्ययः परश्च, इनकी अनुवृत्ति आ रही है। अर्थः पुर सर्व इत्येतयोः कर्मणोरुपपदयोः यथासंख्यं दारी सह इत्येताभ्यां धातुभ्यां खच प्रत्ययो भवति। पुर के रहते हुए दारी और सर्व के रहते हुए सह, इन दोनों धातुओं से खच प्रत्यय होता है कर्ता को कहने के लिए। पुरम दारयति इति पुरंदरः, सर्वं सहते सहते इति सर्वं सहः। ठीक है, इसका अर्थ दिया है गुरुजी ने, पुरंदरा माने किले को तोड़ने वाला, पुर को तोड़ने वाला, सर्वम सह सब सहन करने वाला व्यक्ति। तो ये क्या है यहाँ पर, ये है ऐसा शब्द है पुर, ठीक है। सूत्र में तो दीर्घ हो गया है, सूत्र में इसको दीर्घ हो जाएगा, वहां पर अभी आपको नहीं जाना है। सूत्र में जब इसको हम से समास करते हैं तो उसको दीर्घ हो जाएगा, समास के बाद में उसको कुछ कार्य हो करके, ठीक है। तो यहाँ पर पुर शब्द है, क्या है ये?
हम्म ये है। तो यहाँ पर हम विग्रह करेंगे तो इसको ऐसा करना पड़ेगा, पुर और अम और ये क्या है, दारी इणजंत धातु है तो दारी दारी हम दारी सीधे ले लेंगे। द्री धातु से इणच आकर के वृद्धि होकर के दारी बन जाता है, ठीक है। वैसे णिजंत है, इसमें पढ़ाई पढ़ी है णिजंत, तो दारी बन गया ये, ठीक है। और यहाँ पर क्या है, ये आपका आ जाएगा खच प्रत्यय। ध्यान देंगे, यहाँ थोड़ा सा देख लीजिएगा यदि कहीं परेशानी हो आपको सिद्धि में तो। समास हो गया, लुक हो गया, ठीक है। और ये आ बचा इसका, ये क्या है, जैसे अभी हमने अणिर निटी से अणी का लोप कर दिया था और खची ह्रस्व, खच प्रत्यय के पहले रहते अंग की उपदा को ह्रस्व हो जाएगा, तो इसको क्या हो गया, इसको भी ह्रस्व हो गया यहाँ पर, ह्रस्व तो दर बन गया, ठीक है। क्या बन गया, दर बन गया, आ, आ को ह्रस्व द हो गया, ठीक है। और तो अब क्या स्थिति हुई है हमारी, पुर दर, ये पुर और ये दर और आ, ऐसा हो गया। अब वाचम यम पुरंदर च, यहाँ पर क्या है, इस पुर शब्द को अमन तत्व निपातन कर दिया। क्या कर दिया, अमन तत्व। तो अम हो गया, यहाँ पर अम आ जाएगा निपातन से, इसी सूत्र से अम, तो और फिर मौनस्वार अनु और वापदांत से ये परसवर्ण होकर के पुरंदराह ये बन गया। इस प्रकार से बनाना, ठीक है। ये दारी ये इणयंत है, ये वस्तुता क्या थी, ये ऐसी थी द्री धातु द्री विदारणी है, द्री दीर्घ द्री विदारणी, तो अणिच हो जाएगा यहाँ पर और वृद्धि होकर के इसको अचोणति से दार बन गया था, दार और इसका ही दार ही बना दिया था मैंने। तो महर्षि पाणिनि ने यहाँ पर अणिजंत बना करके ही निर्देश किया हुआ है। चलिएगा, तो ये हो गया। और सर्वसह, सर्वम सह, सर्वम सह में बिल्कुल कुछ भी नहीं करना, केवल आर ये वाचम पुरंदर तो उसमें लग गया पुरंदरा में ये, और आरु इसमें सर्वम सह में अरु दुषद जंत से मम से अजंत मान करके मम आगम हो ही जाएगा, ठीक है। और ये खची रस्व मैंने बता ही दिया, इसमें ह्रस्व हो गया है, अणेनिटी से अणी का लोप भी हो गया, ये भी मैंने बता दिया आपको। चलिएगा।
सर्वकूलाभ्रकरीशेषु कशः। सर्वकूलाभ्रकरीशेषु सप्तमी व्यक्ति बहुवचनांतम कशः पंचमी व्यक्ति एकवचनांतम समासः। तो समास है सर्व, सर्वश्च, कूलश्च, अभ्रश्च, करीशश्च, करी, करीशाः, सर्वकूलाभ्र करीशाः और तेषु करीशेषु इतरेतर द्वंद्वः। अनुवृत्ति इसमें आती है खच, कर्मणि, धातोः, प्रत्ययः, परश्च, इनकी अनुवृत्ति आ रही है। अर्थ सर्वकूल अभ्र करीश इत्येतेषु कर्मसूपपदेषु कश धातोः खच प्रत्ययो भवति। माने सर्वकूल अभ्र इनके ऊपर रहते हुए कर्मवाची के ऊपर कश धातु से खच प्रत्यय हो जाता है। उदाहरण सर्वम कशति सर्वं कशः। कुछ भी नहीं है, दुर अरुदिशल जनता से मुम से मुम होता जा रहा है हर जगह, ठीक है? और वापदांत से विकल्प से उसको अनुस्वार भी रह जाएगा, परसवर्ण भी हो जाएगा। खलाहा सर्वं कशाह खलाहा। सर्वं कशा खला कर दिया, सबको पीड़ा देने वाला दुष्ट व्यक्ति। कूलंकषा नदी, ठीक है। कूलंकषा नदी माने किनारों किनारों को तोड़ने वाली ऐसी नदी जिसमें पानी अधिक आता है। अभ्रंकशो गिरि गगन चुंबी चुंबी पर्वत माने ऊँचा। अभ्रम माने ऊँचा आकाश को छूने वाला, ठीक है। करीशं कसा वात्या, सूखे गोबर को भी उड़ा लेने जाने वाली आंधी, बहुत तेज आंधी, ठीक है। नीचे अर्थ दिया गुरुजी ने, वही मैंने आपको बता दिया है। सर्वंकशः खलाह, सबको पीड़ा देने वाला दुष्ट, कूलंकषा नदी, किनारे को तोड़ने वाली नदी, अभ्रंकशो गिरि गगनचुंबी पर्वत, करीशंकशा वात्या, सूखे गोबर को भी उड़ा ले जाने वाली आंधी, ठीक है। इसमें आप देखेंगे एक तो ये शब्द नदी है और वात्या, ये दो क्या है, स्त्रीलिंग है, इसलिए स्त्रीलिंग में यहाँ पर क्या हो गया है, टाप प्रत्यय होगा, आजाद तष्टाप से टाप होगा, तब स्वादिपत्ति होगी, फिर उसका सूखा लोप हो जाएगा। बाकी आप कर लीजिएगा, सरल है पूरा। और यहाँ संधि हो रही है हशीचा से अभ्रंग कशा कशो हो गया है, सर्वम कशति सब जगह है, ठीक है। चलिए, मेघर्थी मेघर्थी भयेषु क्रिया, मेघर्थी भयेषु सप्तमी व्यक्ति बहुवचनांतम क्रिया पंचमी व्यक्ति एकवचनांतम समास। मेघश्च ऋतिश्च भय भयंच मेघर्थी मेघर्थी भयानी तेषु मेघर्थी भयेषु।
इतरेतर द्वंद्व अनुवृत्ति, खच, कर्मणि, धातु, प्रत्यय, परश्च, इनकी अनुवृत्ति है। अर्थ, मेघ, रीति, भय इत्येतेषु कर्मसूपपदेषु क्रिय धातोः खच प्रत्ययो भवति। मेघ, रीति, भय, इनके ऊपर रहते, कर्मवाचियों के ऊपर रहते क्रिय धातु से खच प्रत्यय हो जाता है। तो उदाहरण दिया, मेघम करोति मेघंकरः, ऋतिं करोति ऋतिंकरः, भयम करोति भयंकरः। तो सामान्य इसमें सब जगह वही हो रहा है, मौनस्वार लग गया है और वह पदांत से विकल्प से उसको अनुस्वार हो जा रह रहा है, परसवर्ण नहीं किया गया है। परसवर्ण भी कर सकते हैं तो मेघंकर ऋतिंकर भयंकर। चलिएगा तो इसका अर्थ क्या दिया हो गुरुजी ने? मेघंकर बादल बनाने वाला, बादल बनाने वाला वायु कह सकते हैं। ऋतिंकर स्पर्धा करने वाला, भयंकर भीषण, भय को पैदा करने वाला भीषण। क्षेम प्रिय मद्रेण च, क्षेम प्रिय मद्रे सप्तमी व्यक्ति एकवचनांतम, अण प्रथमा व्यक्ति एकवचनांतम च अव्ययपदम। समास क्षेमश्च प्रियश्च मद्रश्च क्षेम प्रिय मद्रम तस्मिन् क्षेम प्रिय मद्रे समाहारो द्वंद्वः। अनुवृत्ति क्रिया खच कर्मणि धातोः प्रत्ययः परश्च, इनकी अनुवृत्ति आ रही है इसमें, ठीक है। अर्थः क्षेम प्रिय मद्रा इत्येतेषु कर्मसूपपदेषु क्रिय धातोः अणप्रत्ययो भवति चकारात् खच च। इनके ऊपर रहते हुए क्रिय धातु से अण प्रत्यय होता है और चकार से खच भी हो जाता है। इस चकार से, चकार किस लिए लगाया महर्षि पाणिनि ने? ऊपर से खच का अनुकर्षण करने के लिए। नहीं तो यह नया प्रत्यय का विधान कर रहे हैं, यदि कोई प्रयत्न नहीं करेंगे तो सोचेंगे हम लोग कि भाई खच तो समाप्त हो गया, नया प्रत्यय विधान कर रहे हैं। तो नया प्रत्यय के साथ साथ में खच भी लाना है तो उसके लिए कुछ प्रयत्न करना पड़ता है। प्रयत्न यही किया है, च कर दिया है तो चकार से खच हो जाता है। तो क्षेमम करोति क्षेमकारः, ठीक है, अण हो गया, अण होगा तब तो मुम आगम नहीं होगा, क्योंकि मुम आगम तो खित प्रत्यय के परे रहते होता है। तो क्षेमम करोति क्षेमकारा, यहाँ क्रिय क्रिय धातु को वृद्धि हो जाएगी क्षेमकार। और क्षेमम करोति क्षेमं क्षेमंकर, यहाँ पर क्या मुमागम हो जाएगा, वापदांत लग जाएगा, ठीक है। तो क्षेमंकर प्रियकार और प्रियकर प्रियंकर मद्रकार मद्रंकर। क्षेमकार में कुशलता करने वाला, दोनों का अर्थ है प्रियंकार में प्रिय करने वाला, मद्रकार भला करने वाला। गुरु जी ने सब जगह लिख दिया है, अण पक्ष में वृद्धि तथा खच पक्ष में मुम आगम होकर के पूर्वत सिद्धि जाने।
आशिते भुवः कर्ण भावयोः आशिते सप्तमी व्यक्ति एकवचनांतम भुवः पंचमी व्यक्ति एकवचनांतम कर्ण भावयोः सप्तमी व्यक्ति द्विवचनांतम समासः। कर्ण भावयो इतरे इत्यत्र इतरेतर योग द्वंद्वः। ठीक है? तो कर्णम च भावश्च कर्ण भावौ तयोः कर्ण भावयोः अनुवृत्ति इसमें आती है खच सुपी धातोः प्रत्ययः परश्च, इनकी अनुवृत्ति आ रही है। अर्थ, आशिते सुबंत उपदे भूधातोः करणे भावे चार्थे खच प्रत्ययो भवति। कर्तरी कृत इत्यनेन कर्तरी प्राप्ते करणे भावे च विधीयते। ठीक है। कहते हैं आशित सुबंत के उपपद कर्मवाची हाँ सुबंत के, केवल कर्मवाची सुबंत के उपपद रहते हुए भू धातु से कर्ण में अथवा भाव में खच प्रत्यय होता है। कर्ण को कहने के लिए और भाव माने धातु के अर्थ को कहने के लिए। कहते हैं कर्तरीकृत से सभी प्रत्यय किसमें प्राप्त हो रहे हैं? कर्ता में। तो कर्ता में कर्ता में प्राप्त होने पर क्या कर्ण और भाव में विधान किया जा रहा है? उदाहरण दिया है आशिता मैं तृप्ता। आशिता का अर्थ हुआ तृप्ता। तृप्ता तृप्तो भवत्यनेन आशितम भव ओदनः। माने आश्रम जिसके द्वारा जिसके द्वारा तृप्त हुआ जाता, आश्रित माने पेट भरा जाता है। इसके द्वारा कोई भोजन होगा, पदार्थ होगा खाने वाला। तो यहाँ ओदन है तो ओदन को क्या कहा गया? आशितम भव। आशितम भव ओदन। आशितम भवम भोजनम, ऐसा भी कर सकते हैं। तो आश्रित के ऊपर रहते भू धातु से भू को गुण हो जाएगा, ठीक है। गुण होकर के अवादेश हो जाएगा, मुम आगम हो जाएगा इसको, और दृश्य जनता से मुम से मुम आगम हो जाएगा। भाव में, भाव भी बता रहे हैं, आशितस्य भवनम आशितम भवम वर्तते। माने तृप्ति होना, तृप्त होना हो रहा है, पेट भर रहा है, बस इतने पेट भर रहा है, तृप्त हो रहा है, खाते खाते तृप्त हो रहा है। ये क्या है? तृप्त होना होना क्रिया को बता रहा है बस केवल, ठीक है। तो ये भाव में हो गया आपका, ठीक है। ये आशितम भवम वर्तते, तो मुम आगम हो जाएगा यहाँ पर भी, और ये सारा नपुंसकलिंग में हो जाएगा। क्रिया को कहेगा तो नपुंसकलिंग में अपने आप ही होगा, तो आएगा तो हम अमी पूर्वा लग जाएगा, ठीक है। आशितम भवम वर्तते, इसके द्वारा तृप्त हुआ जाता है ऐसा चावल। भाव में आशितम भवम वर्तते, तृप्त होना हो रहा है, माने तृप्ति प्राप्त हो रही है, ये अर्थ है।
आइएगा। संज्ञायाम भ्री त्रि व्री धारी सहित तपि दमः। संज्ञायाम सप्तमी व्यक्ति एकवचनांतम भ्री त्रि व्रिज धारी सहित तपि दमः पंचमी व्यक्ति एकवचनांतम समासः। व्रीच त्रीच व्रीश्च जिश्च धारिश्च सहिश्च तपिश्च दम च भ्री त्रिवृज धारि सहित तपि दम तस्मात् दमः। समाहारो द्वंद्वः। अनुवृत्ति खच कर्मणि धातो प्रत्यय परश्च, इनकी अनुवृत्ति आ रही है, ठीक। अर्थ कर्मणि सुवंते उप सुवंते वोपपदे भ्री त्रि व्री जी धारि सहित तपि दम इत्येतेभ्यो धातुभ्यः खच प्रत्ययो भवति संज्ञायां विषये। वही अब ऐसा ही है, कर्मवाची अथवा सुबंत, जहां पर कर्म का संबंध लगेगा कर्म लग जाएगा, सुबंत का संबंध लगेगा सुबंत लगेगा। तो इनके ऊपर रहते हुए भ्री त्रि व्री जी धारी सहित तप दम, इन धातुओं से क्या होता है, खच प्रत्यय होता है पर कर्ता को कहने के लिए, परंतु संज्ञा गम्यमान होनी चाहिए, संज्ञा की प्रतीति होनी चाहिए। उदाहरण, विश्वम विभर्ति विश्वम्भरः परमेश्वरः, ये परमेश्वर का ही एक तरह संज्ञा है, विश्वम्भरः, ठीक है। तो विश्वम विभर्ति का यहाँ पर भी आपको आ, खच प्रत्यय हो गया है, और यहाँ पर भी भर्ती, यहाँ आपको बता देंगे, चलिए रुकिएगा अभी। तो विश्वम विभर्ति विश्वम्भरः परमेश्वर, रथेन तरति रथंतरः, देखिए यहाँ कर्म का संबंध लग गया, यहाँ पर सुबंत का लग गया, रथेन तरति रथंतरः, रथंतरम साम, ठीक है। पतिम वृणुते पतिम वरा कन्या, शत्रुं जयति शत्रुंजयः, युगम धारयति युगंधरः, शत्रुं सहते शत्रुं सहः, शत्रुं तपति शत्रुं तपः, अरिम दाम्यति अरिंदमः। कुछ विशेष नहीं है ऐसा, ठीक है। यहाँ विग्रह करेंगे तो तृतीया है तो टा आ जाएगा, रथ टा, ठीक है, और बाकी हर जगह अम अम आ जाएगा, और अरुदुषजंत से मुम से हर जगह मुम हो जाएगा, खच प्रत्यय हो जाएगा, जहाँ गुण वृद्धि प्राप्त है वहाँ हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर क्या है, भ्री यहाँ गुण हो जाएगा, खच के पर त्रि के पर त्रि को भी गुण हो जाएगा, व्री को भी, जी को भी गुण हो जाएगा, अयादेश हो जाएगा। हारी ये क्या है, अणियंत है।
ध्यान देंगे। क्या है ये? ये इणजंत धातु है। इणजंत में वही प्रक्रिया लगेगी, अणेरनिटी और खची ह्रस्वा से ह्रस्व हो जाएगा। इसलिए यहाँ पर युगंधरा तो युगंधरा बन गया, ठीक है। सही इसमें ई की संज्ञा हो जाती है, इसकी संज्ञा हो जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर सामान्य शत्रुंसः शत्रुंतपः और अरिम दाम्यति अरिंदमः। तो दम धातु है तो इसमें खच होकर के यहाँ पर कुछ करना नहीं है। आ, बस मुम आगम हो जाएगा मौन स्वर लग जाएगा वह पदांत से विकल्प से पर सवर्ण भी हो सकता है यहाँ जहाँ प्राप्त है और जहाँ नहीं प्राप्त है वह नहीं होगा। जैसे यहाँ पर सवर्ण कर दिया यहाँ पर सवर्ण कर दिया ठीक है यहाँ पर परसवर्ण कर दिया और यहाँ पर परसवर्ण कर दिया यहाँ पर सवर्ण की प्राप्ति नहीं है परसवर्ण होता ही नहीं यहाँ पर यहाँ पर भी नहीं होगा ठीक है। तो ये है। अब नीचे गुरुजी ने जो मैंने आपको बात बताई है वो गुरुजी ने लिख दी है। यहाँ चलिएगा पहले एक बार उदाहरणों के अर्थ देख लीजिए। विश्वम भरा परमेश्वर, विश्व का भरण करने वाला परमेश्वर संज्ञा गम्यमान हो रही है। रथंतरम साम, सामगान विशेष की संज्ञा है ये। पतिम बरा कन्या, पति का वर्ण करने वाली कन्या विशेष, ठीक है। शत्रुं शत्रुंजय हाथी, शत्रु को पर जय करने वाला, प्राप्त करने वाला। युगंधरा पर्वत, ये संज्ञाएँ हैं। शत्रुन सह, शत्रु को सहन करने वाला, ये भी किसी संज्ञा है। शत्रुन तपाह, शत्रु को तपाने वाला, ये भी संज्ञा है। अरिंदमा, शत्रु का दमन करने वाला, ये भी किसी की संज्ञा है। हर किसी को नहीं कह सकते, ठीक है। अब यहाँ पर गुरुजी ने बताया है, सिद्धियाँ पूर्ववत ही है। कर्मणि तथा सुपी दोनों के अनुवृत्ति होने से यथासंभव कर्म व सुबंत उपपद होने पर प्रत्यय उत्पन्न होता है। रथंतर साम विशेष की संज्ञा है। यहाँ अवयवार्थ संभव नहीं है। माने रथेन तरति रथेन तरति यह व्युत्पत्ति मात्र दिखाई गई है, ये वस्तुतः इसका अर्थ नहीं है। केवल धातु और शब्द को लेकर के व्युत्पत्ति माने इसकी व्युत्पत्ति दर्शाई गई है, परंतु इसका अर्थ ये नहीं है रथेन तरति माने रथ के द्वारा जो तैरता है वो नहीं है। इस साम गान विशेष का नाम है, व्युत्पत्ति मात्र केवल दर्शा दी गई है बस, ठीक है। ध्री धातु का अण्यंत से निर्देश किया है धारी, अतः अण्यंत से ही प्रत्यय होगा, खची ह्रस्व से ह्रस्व हो जाएगा उपदा को, अणिटी से अणिच का लोप हो जाएगा। दम धातु अंतर्भावित अण्यर्थ होने से सकर्मक हो गई है, ठीक है। इसको समझ लीजिएगा, अंतर्भावित अण्यर्थ, अंतर्भावित अण्यर्थ बोलते हैं किसी धातु से इणच नहीं आया परंतु इणच का उसमें अर्थ आ गया।
तब कहते हैं ये धातु कैसी है? अंतर्भावित अर्थ। धातु के अंदर इणच का अर्थ आ गया, इणच प्रत्यय नहीं आया। तो दम के अंदर क्या है? दमन करना, एक दमन होना, एक दमन करना, तो इणच का अर्थ आ गया है, ठीक है, पर इणच नहीं लाए हैं, महर्षि पाणिनि ने नहीं दिखाया है। तो यही होता है अंतर्भावित अर्थ, ये विशेष है। हर जगह ही आपको यदि कोई धातु बिना इणच के प्रयोग हो रही है और प्रसंग में उसका अर्थ ठीक से नहीं बैठता, प्रसंग में उसका अर्थ लगता है कि इणच का अर्थ, तो इणच का लगाना चाहिए, उसको हमें ऐसा मान लेना चाहिए, अंतर्भावित अर्थ मान लेना चाहिए, ठीक है। तो ये हो गया, तो दम ये हो गया, सकर्मक हो गई है, मतलब अकर्मक थी सकर्मक हो गई है। तो जब अणियंत धातु बन जाती है तो अकर्मक भी सकर्मक बन जाती है। चलिएगा, गमश्च गमः पंचमी व्यक्ति एकवचनांतम च अव्यपदम अनुवृत्ति संज्ञायां खच कर्मणि धातोः प्रत्ययः परश्च। अर्थः संज्ञायां गम्यमानायां कर्मण्युपपदे गम धातोः खच प्रत्ययो भवति। संज्ञा गम्यमान होने पर कर्म के उपपद रहते हुए गम धातु से खच प्रत्यय हो जाता है जी। सुतम गच्छति सुतंगमः, यह किसी व्यक्ति विशेष की नाम है सुतंगमः, ठीक है, सुत को प्राप्त होना, पर हर कोई किसी को नहीं कह सकते। तो इसमें कुछ भी नहीं है, मुम आगम हो गया है, वह पदंत से विकल्प से परसवर्ण हो गया है, सुतंगमः बन गया है खच प्रत्यय होकर के। अंतात्यंताध्वदूर पार सर्वानंतेषु डः, अंतात्यंताध्वदूर पार सर्वानंतेषु सप्तमी व्यक्ति बहुवचनांतम डः प्रथमा व्यक्ति एकवचनांतम समासः। अंतश्च अत्यंतम च अध्वा च दूरम च पारश्च सर्वश्च अनंतश्च अत्यात्य अत्या अंतात्यंताध्वदूर पार सर्वानंताः तेषु सर्वानंतेषु इतरेतर योग द्वंद्वः अनुवृत्ति गमः कर्मणि धातोः प्रत्ययः परश्च, इनकी अनुवृत्ति चल रही है, ठीक है। अर्थः अंत अत्यंत अध्वा दूर पार सर्व अनंत इत्येतेषु कर्मसूपपदेषु गम धातोर् डः प्रत्ययो भवति। एक इनमें से कोई भी उपपद में हो कर्मवाची तो गम धातु से ड प्रत्यय होता है। क्या? गम धातु से ड प्रत्यय होता है, खच प्रत्यय नहीं होता है। उदाहरण आ जाइएगा।
उदाहरण, अंतम गच्छति अंतगः, अत्यंतम गच्छति अत्यंतगः, अध्वगः, दूरगः, पारगः, सर्वगः, अनंतगः। अर्थ दिया है अंतगा अंत को प्राप्त होने वाला, अत्यंतगः अत्यंत जाने वाला, अध्वगा रास्ते में चलने वाला, ठीक है, दूरगः दूर जाने वाला, पारगः पार जाने वाला, सर्वगः सबको प्राप्त होने वाला, अनंतगः अनंत को प्राप्त होने वाला। यहाँ पर एक बात आपको विशेष ध्यान देनी है, ये डित प्रत्यय कर रहे हैं। डित का क्या प्रयोजन है? डित का एक प्रयोजन होता है टी का लोप करना, और टी का लोप कहाँ होता है? तद्धित डित हो, ये तद्धित नहीं, ये कृत है। इसलिए यहाँ पर ये वार्तिक जो बनाया है, पहले भी हमने एक दो बार आपको पढ़ाया है, ड प्रत्यय के डित होने से इत्यभस्याप्यनुबंधकरण सामर्थ्यात वार्तिक, इस भाष्य वार्तिक से गम धातु के टी भाग का लोप हो जाएगा, शेष सिद्धि में कुछ भी विशेष नहीं है। यहाँ पर क्या है, सब जगह आप देख रहे होंगे, बाकी सरल है। गम का अम का लोप हो गया है तो गम का जो अम भाग है उसका टी का लोप हो गया डित प्रत्यय के पर रहते, ठीक है। इससे ये है डिति अवश्यापि अनुबंध करण सामर्थ्यात टी भाग का लोप हो जाए, छठवें अध्याय का, इस बार किसे टी का लोप हो जाएगा। डित लगाया महर्षि पाणिनि ने प्रत्यय में तो उसका प्रयोजन यही है टी का भाग का लोप करना, टी का अम भाग का लोप हो गया। टी क्या होती है? अचोन्त्यादि टी, अचाम मध्य यो अंत्य स आदर यस्य स ये स यस्य स समुदायः टी संज्ञको भवति। तो आपको बहुत पहले ही पढ़ा दिया है, ठीक है। तो टी माने अम की लोप हो जाए तो अंत अंतगा अत्यंतगा सब जगह वही हो जाए, नुम आगम भी हो जाएगा, ठीक है। नहीं, यहाँ नुम आगम नहीं हो, ध्यान देंगे, सॉरी, यहाँ मुम आगम, नुम नहीं, मुम आगम नहीं होगा, क्योंकि तो ड, ड, ड प्रत्यय है तो खित प्रत्यय के पहले तो होता है। तो ये तो अंत का सीधा ही अंतम गच्छति अत्यंत का अध्वगा, यहाँ मुम आगम नहीं होगा जी। यदि मैंने बोला है गलत बोला है क्षमा कीजिएगा। मुम आगम की तो प्राप्ति प्राप्ति नहीं है, डित ड प्रत्यय है तो खित प्रत्यय के पहले मुम आगम होता है, ठीक है। बाकी सरल है सब जगह, कुछ भी परेशानी नहीं है।
चलिएगा। आशीषि हनः, आशीषि सप्तमी व्यक्ति एकवचनांतम, हनः पंचमी व्यक्ति एकवचनांतम। अनुवृत्ति है। डह प्रथम डह कर्मणि धातोः प्रत्ययः परश्च अर्थः। आशिषि गम्यमानायां कर्मण्युपपदे हन धातोर्डह प्रत्ययो भवति। आशिषि बात गम्यमान हो रहा हो तो कर्मवाची उपकर्म के उपपद रहते, कोई भी कर्म पद हो तो हन धातु को ड प्रत्यय हो जाता है। तो शत्रुन वध्यात, तो ये आशी आशीलिंग में आशीलिंग का प्रयोग हो रहा है क्रिया का आशीर्वाद अर्थ में। तो वह शत्रुन वध्यात शत्रु हस शत्रु हस्ते पुत्रो भूयात, शत्रुओं को मारने वाला तुम्हारा पुत्र हो, ऐसा आशीर्वाद दे रहा है कोई, ठीक है। तो शत्रु हा, ऐसे दुख स्त्वम भूयाह, दुख का नाश करने वाला तुम हो, ठीक है। तो इसमें ये हन है, हन यहाँ पर भी डित प्रत्यय होने से टी का लोप हो जाएगा, उसी से डित्य भस्याप्य भस्याप्यनुबंध करण सामर्थ्यात टेर लोपा से टी का लोप हो जाएगा, तो शत्रु ह बन जाएगा और दुख ह, और यहाँ संधि करके विसर्ग को फिर दोबारा स कर दिया है, विसर्जनीय से सह से स कर दिया। शत्रुन वध्यात शत्रु हस्ते पुत्रो भूया, तेरा पुत्र शत्रु को मारने वाला हो। दुख हस्तम भूया, तुम दुख का दुख को नष्ट करने वाले बनो। यहाँ डित होने से पूर्वत हन धातु के टी भाग का लोप हो जाएगा। चलिएगा, चलिए एक सूत्र और पढ़ लेते हैं जी, ठीक है, फिर आगे की कक्षा में पढ़ेंगे। अपे क्लेश तमसोहो, अपे है सब, अपे सप्तमी व्यक्ति एक वचनांतम, क्लेश तमसोहो सप्तमी व्यक्ति द्विवचनांतम। समासः क्लेशश्च तमश्च क्लेश तमसी तयोः क्लेश तमसोः इतरेतर योग द्वंद्वः। अनुवृत्ति हन डह कर्मणि धातोः प्रत्ययः परश्च, इनकी अनुवृत्ति आ रही है। अर्थ क्लेश तमस इत्येतयोः कर्मणोरुपपदयोः अपपूर्वात् हन धातोर्डह प्रत्ययो भवति। क्लेश अथवा तमस इन कर्मवाची पद के रहते हुए अपपूर्वक हन धातु का प्रयोग करेंगे तो क्या हो जाता है, ड प्रत्यय हो जाता है। क्या हो जाता है, ड प्रत्यय हो जाता है। अब क्या यहाँ पर आशीर्वाद अर्थ में था, यहाँ पर बिना आशीर्वाद अर्थ में भी हो जाता है इन उपपद रहते हुए, कर्मवाची उपपद रहते हुए। इसके लिए अलग से सूत्र बनाना पड़ा है। तो उदाहरण दिया है, क्लेशापह पुत्र तमोपह सूर्य। क्लेश को दूर करने वाला पुत्र और तमोपह सूर्य। यहाँ पर क्या है, अंधकार को हटाने वाला सूर्य होता है। सूर्य आ गया तो प्रकाश हो जाता है, अंधकार हट जाता है। कह रहे हैं यहाँ भी सामान्य क्लेशापा, यहाँ कुछ नहीं, आकाश दीर्घ हो जाएगा संधि होकर के, और हन का टी का लोप हो जाएगा और अपपूर्वक प्रयोग है। और यहाँ टी का लोप हो समझे, तमस के, तमस को हो जाएगा जो पूर्व पूर्व पद में उपपद रहते हुए जो तमस का जो स है उसको स स जशु जुशो रूह, ये रू हो जाएगा, उस रू होकर के तमर बन जाएगा। फिर पुनः अतो रो रपलुता दपलुते, ये क्या हो जाए, उस रेप को उ हो जाता है। ये संधि तो पता ही है आपको। और फिर आद गुणा, आद गुणा लग जाएगा, तम के माँ और र का जो उ हुआ है उसको आद गुणा लग करके गुणा एकादेश होकर के तमो अपह ऐसा बन जाएगा। फिर एंगा पदांत से पूर्व रूप हो जाएगा, अ हट जाएगा, तो क्या बन जाएगा, तमोपह। यहाँ अवग्रह लगा भी सकते हैं, बिना अवग्रह के भी रख सकते हैं, ठीक है। तो ये बन जाएगा तमोपह। तो चलिएगा, आज की कक्षा में लगभग हमने सोलह सूत्र पढ़े हैं, अब आगे की कक्षा में आगे पढ़ेंगे। चलिए, सर्वेभ्यो नमः।